आप सभी लोगों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार है। मैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आज आप लोगों से बात करूंगा। अभिलेख पढ़े हैं प्राचीन भारत के इतिहास जानने के स्रोत में, जब हम पुरातात्विक स्रोत पढ़ते हैं तो उसमें अभिलेख बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको इंस्क्रिप्शंस भी कहा जाता है। इन्हीं अभिलेखों में एक बहुत इंपॉर्टेंट अभिलेख है और उसकी चर्चा मैं आप लोगों से करने जा रहा हूं, जिस अभिलेख का नाम है बोगाजकोई अभिलेख। कौन सा है? बोगाजकोई अभिलेख। आप लोगों को मैं कई बार पढ़ाता भी रहता हूं, तो मैं इस बोगाजकोई अभिलेख के विषय में आप लोगों से बात करना चाहता हूं। बोगाजकोई अभिलेख, यहां से ये कुल मिला के बोगाजकोई अभिलेख से स्पष्ट होता है कि आर्य लोग लगता है कि पश्चिम एशिया तक कहीं ना कहीं फैले हुए थे। इस बोगाजकोई अभिलेख से ये बताना चाहता है। बोगाजकोई अभिलेख जिसकी खोज 1907 में विकलर ने किया है, यानी इस बोगाजकोई अभिलेख की खोज की बात अगर करता है कि खोज इसने किसने किया था, तो कहीं ना कहीं विकलर, क्या नाम है, विकलर ने किया है। ये 1380 ईसा पूर्व का अभिलेख है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। 1380 थोड़ा सा <clears throat> यहां पर अपन कर देते हैं, 1380 बीसी यानी ईसा पूर्व का ये अभिलेख है। ये इसकी स्थिति कहाँ, एशिया माइनर यानी टर्की में ये अभिलेख मिला है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। यानी ये एशिया माइनर, एशिया माइनर यानी टर्की, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। एशिया माइनर टर्की में ये अभिलेख हमको दिखाई पड़ता है, पहली बात। दूसरी बात इसमें आता है कि इसकी कह सकता है लिपि क्या है, तो क्यूलक, कीलक लिपि जो आपने मेसोपोटामिया में देखा था, जिसको क्यूनिफॉर्म भी कहा जाता है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो इसकी लिपि अगर पूछ लेता है तो हम लोगों को पूछना है कि कहीं ना कहीं इसको मैंने क्या कहा, कीलक लिपि। यानी एक प्रकार से थोड़ा से क्वेश्चन सब पूछे जाते हैं, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं, जिसको क्यूनिफॉर्म भी कहा जाता है। Cuni, C U N I F O R M, cuneiform script, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रख लेना। तो ये क्यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट भी इसको कहते हैं, ये भी थोड़ा सा कीलक लिपि भी कह सकते हैं, क्यूनिफॉर्म भी कह सकते हैं। इसके बाद अगर बात करते हैं तो इसकी भाषा इंडो यूरोपियन है, हिंद यूरोपियन, यानी इसकी भाषा अगर पूछ लेता है, भाषा अगर पूछ लेता है तो इंडो यूरोपियन, इंडो यूरोपियन, क्योंकि आर्य लोग कौन सी भाषा बोल रहे हैं, इंडो यूरोपियन, जिसको भारोपीय भी कहा जाता है, भारोपीय, इंडो यूरोपियन लैंग्वेज का उपयोग इसमें हो रहा है, इस सबसे बड़ी बात है। अब हम आते हैं यहाँ इंपॉर्टेंट बात क्या है, यहाँ पर हित्ती और मित्तनी नरेशों के बीच एक संधि का, इस बोगाजकोई अभिलेख में इस तरीके से अगर हम बात करते हैं तो इसमें हित्ती, हित्ती और मितनी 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 कबीलों के बीच, कबीलों के बीच बीच संधि का उल्लेख है। यानी कहीं ना कहीं हित्ती और मित्तनी अभिलेख जो है उनके बीच संधि का उल्लेख इसमें मिलता है, जिसमें आर्य परक नाम यानी आर्य जो आर्यों के जो नाम होते थे उसी प्रकार से नामों का उल्लेख यहाँ पर मिलता है। यानी जिसमें आर्य परक नाम मिलते हैं, जिसमें आर्य परक, आर्य परक मतलब कि जो आर्य लोगों के नाम होते हैं वो मिलते हैं, नाम मिलते हैं। यहां थोड़ा सा बताना चाहता हूं, इसी अभिलेख में चार वैदिक देवताओं का भी नाम मिलता है। चार वैदिक देवताओं के नाम भी मिल रहे हैं और वो चार वैदिक देवता कौन हैं? इंद्र हैं, मित्र हैं, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, वरुण हैं और नासत्य हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि कौन-कौन से वैदिक देवताओं का उल्लेख मिलता है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। यहां पर अग्नि का उल्लेख नहीं है, यानी यहां पर अग्नि का उल्लेख नहीं है। इंद्र, मित्र, वरुण और नासत्य चार वैदिक देवताओं के यहां पर नाम मिलते हैं, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। नासत्य मतलब अश्वनी कुमार, देवताओं के डॉक्टर। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, नासत्य का मतलब क्या है? अश्वनी कुमार। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना। अब यहां पर थोड़ी सी बात अगर कर लेते हैं तो यहां पर एक क्वेश्चन बनेगा कि एक तरह से भारतीय अश्व व्यापारियों की यहां एक बस्ती थी और इस प्रकार से भारतीय जो कहीं ना कहीं लोग थे उनके अश्व व्यापारियों की एक बस्ती का यहां उल्लेख मिलता है। इसमें कहा गया कि भारतीय अश्व व्यापारियों की यहां एक बस्ती थी, यानी भारतीय अश्व व्यापारियों, अश्व व्यापारियों, व्यापारियों की यहां एक बस्ती है। इसका मतलब यह है कि इस समय अगर देखा जाए तो 1400 ईसा पूर्व के आसपास हमारा जो व्यापार हो रहा है वो डेफिनेटली पश्चिम एशिया से हो रहा है, यानी हमारा जो व्यापारिक संबंध है वो बहुत दूर दराज के क्षेत्रों में यहाँ पर हो रहा है, मैं ये कहना चाहता हूं। और इस प्रकार से जो है यहाँ जब हित्ती और मित्तानी राजाओं के बीच में संधि होती है तो इन्हीं वैदिक देवताओं को कहीं ना कहीं संधि के लिए साक्षी के रूप में माना गया है। यानी यहां पर अगर देखा जाए तो ये हित्ती और मैंने अभी कहा जो मित्तानी राजाओं के बीच में संघर्ष होता है और बाद में जो संधि होती है, इसी संधि में ये जो भारतीय अश्व व्यापारी हैं इन्हीं के देवताओं को, इन्हीं के देवताओं को संधि के, संधि के साक्षी के रूप में माना जाता है। साक्षी के रूप में, यानी हम कहीं ना कहीं इन देवताओं की शपथ लेते हैं कि आगे से हम किसी भी प्रकार का युद्ध नहीं करेंगे। इस तरह के प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। बोगाजकोई हित्तियों की राजधानी थी। अगर कहीं प्रश्न आ जाए कि बोगाजकोई क्या है, तो बोगाजकोई हित्तियों की राजधानी है। हित्तियों की, हित्तियों की यानी हित्ती कबीले की राजधानी है। हित्तियों की क्या है? राजधानी है। तो मेरा सिर्फ ये कहने का मतलब है कि जो बोगाजकोई अभिलेख 1400 ईसा पूर्व का हम बार बार पढ़ते रहते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं। मैंने अभी कहा कि यह संधि हित्ती यानी हित्ती जो राजा थे और मित्तानी जो राजा थे, यानी हित्ती नरेश सुबिल लिम, ये ध्यान रख लेना, यह जो कहीं ना कहीं संधि का उल्लेख मिल रहा है, कहीं प्रश्न आ जाए तो यह हित्ती नरेश, हित्ती कबीला है, तो हित्तियों के जो राजा थे, तो हित्तियों के राजा कौन थे, ये कहीं प्रश्न आ जाता है, तो हित्ती नरेश सुबिल लिम, यानी हित्ती नरेश कौन थे? सुबिल, सुबिल लिम, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। हित्ती नरेश सुबिल लिम, और कहीं ना कहीं मित्तानी की बात करते हैं तो मित्तानी नरेश इस प्रकार से मतिउज, मतिउज और कहीं ना कहीं मित्तानी नरेश, मित्तानी नरेश जो हैं, ये दोनों, इन्हीं दोनों का नाम जरूर ध्यान रखिएगा कि हित्ती नरेश सुबिल लिम और मित्तानी नरेश मलिउज, मतिउज के बीच, मतिउज, मतिउज, इन दोनों राजाओं के बीच यहां संधि का उल्लेख है, संधि का उल्लेख है। मतलब इस बात को ध्यान रखना, हित्ती और मित्तानी राजाओं के बीच में संघर्ष हुआ। इस संघर्ष में आर्य पर कहीं न कहीं देवता जो थे, आर्यों के जो देवता थे, इंद्र, मित्र, वरुण और नासत्य, उनको साक्षी मानकर संधि की जाती है। इसमें हित्ती नरेश सुबिल लिम थे और मित्तानी नरेश कौन थे, तो मतिउज थे। इनके बीच में यह संधि की जा रही है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो कहीं ना कहीं आर्य देवता थे उनकी शपथ ली गई। इसके आधार पर यह माना जाता है कि कहीं ना कहीं पश्चिम एशिया तक एक प्रकार से आर्यों के संबंध रहे हैं और इसी आधार पर बहुत से कहीं ना कहीं इतिहासकार मानते हैं कि एक तरह से आर्य मध्य एशिया और पश्चिम एशिया तक फैले हुए थे। ये सबसे बड़ी बात है। तो यहां पर दो राजाओं के भी नाम बता दिए, दो कबीलों के भी नाम बता दिए, ये इनके बीच में संधि होती है। ये कहां मिल रहा है हमको? बोगाजकोई अभिलेख से मिल रहा है। और मैंने कहा कि जो बोगाजकोई अभिलेख है, बोगाजकोई जो स्थान है, ये ध्यान रखना, ये स्थान था, ये हित्तियों की राजधानी थी। किसकी राजधानी थी? ये हित्ती कबीले की क्या थी? राजधानी थी। इसका मतलब आप सब चीजें समझ गए होंगे। तो बोगाजकोई अभिलेख अपने आप में इंपॉर्टेंट है, यही मुझे बताना था। आगे इसी तरह से आपको शॉर्ट वीडियो में देता रहूंगा। आप सभी लोगों को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।